असलाम उलेकुम दोस्तो मैं हूँ असलाम आलम और आप देख रहे हैं गल्फ एक्सपर्ट दोस्तो दो दिन पहले मुझे इंडिया से एक भाई ने मुझे फोन किया उसने कहा कि मेरा पासपोर्ट ECR है और मेरा वीजा निकल गया है लेकिन ECR पासपोर्ट होने के वज़े से मेरा इमिग्रेशन पास नहीं हो रहा है चुँके खतर से एग्रिमेंट बंगाना पड़ेगा तो मैं क्या करूँ फिर उसने मुझे ये भी कहा कि कुछ मुझे दोस्त मशवरा दे रहे हैं कि ECR पासपोर्ट को इसकी जगह में आप ECR पासपोर्ट हासिल कर ले तो फिर आपको जाने के लिए कोई मसला नहीं रहेगा इमिग्रेशन भी पास हो जाएगा तो फिर उसने मुझे कहा कि मेरा वीजा निकल चुका है तो मैं क्या करूं"? मैंने कहा कि य तो बहुत आसान आपसे आपके साथ ज्याती कर रहे है तो दोस्तो आपके साथ मिशाएं शीर कमसला प्यर पेह पिश आ सकता है जैसे आपका वीजा निकलता है लेकिए वीजा निकलने बाद आपका पासपोर्ट गूम हो गया आप दूसरा पासपोर्ट बनवा रहे हैं आपका वीजा निकला हुआ है पुराना पासपोर्ट से तो कैसे करना है क्या करना है इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखते रहें इसके अंदर आपको जवाब मिल जाएगा दोस्तो बात आगे बाराने से पहले मैं आपको अच्छी लगे तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें खास करके मैं नए आने वाले मेहमानों से रिक्वेश्ट करता हूँ कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको आने वाली copy आप email कर दें जıs company में आपका वीजा निकला हुआ हुआ है उस company का मंदू भी ओकाम आसानी से कर सकता है पहला तरीका दिये हैं कि आपका जो passport copy और वीजा की लेकर कि passport office में जाएंगे तो passport office में वहां से भी update हो सकता है आपका पुरना पास्पोट का numbers 23 ऑा जाएगा इसी तरह नए पास्पोट का डिट भी आ जाएगा जो दूसरा गरा है। मैं आपको अपने छेखर के करना है कि कईसे करना है कि अगर कोई अदमी का विजा निकला ऑए हूँ और पास्पोट पास्पोर्ट नंबर को चर्झ करना है इसी तरह पास्पोर्ट का वाईलीडाइटिव होता है उसे पास्पोर्ट का जो मिस्टेक है उसको कैसे करना है हम आपको अपने लेफ्टाप से दखाएंगे उसके लिए हमें कफील का ID smart card वाला आईदी होता है वोgs के ज समार्ट मंदूब को smart card ID मिलता है, यहां पर आपको chip SIM card की तरह चीप नजर आएगा, उसको बलते है smart ID card, मेरा ID card में चीप नहीं लगा है, तो यह smart ID card नहीं है, तो बहुत सारे मंदूब को चीप वला ID कार्ड मिलता है तो ये काम आसानी से कर सकता इस कार्ड को कार्ड रीडर में कनेक्ट करते हैं और उसके बाद सिस्टम ऑपन करते हैं हम आपको करके दिखाते हैं कैसे करना है इसमें एक रियाल का भी खर्चा नहीं बिल्कुल फिरी है दोस्तों ये नोलेज मैं अगर ये नोलेज आपके साथ में रहेगा तो आपका पैसा फाल्तू खर्च होने से बच सकता है तो दोस्तों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताके दूसरे लोगों को भी मालूम हो सके आपके एक शेयर करने से किसी का भला हो जाए ये तो बहुत ही अच् करना है उसको हम वीजा करके नंबर हम कोपी करके उसको अमराख लेते हैं उसके बाद यह सर्विस ओपन करेंगे इंग्लिश में करके इस सर्विस को चूज करेंगे उसके बाद हम इसको इंग्लिश में कर लेंगे और वीजा सर्विस को हम चूज करेंगे वीजा सर्विस को और भीजाग को शो कर रहा है उससे पहले हम इसको log in कर लेते हैं तो हमने log in करने के लिए यहाँ पर password डाल देंगे और उसके बाद जिस company को जिस company का वीजा है उस company को चूज करना पड़ेगा इस company को हमने select कर लिया है और उसके बाद visa service पर click करेंगे उसके बाद update visa information इस पर click करने के बाद यहाँ पर हम visa number को जो copy किया थे हम पर paste कर देंगे और next पर click करेंगे तो उसका सारा detail हमारे सामने में आ जायागा देखिए यहाँ पर उसका कुछ कुछ देखा रहाँ यहाँ पर नीचे में पासपोर्ट number है इस option को हम चूज करेंगे और जो पासपोर्ट हमको change करना है उसके नंबर चेंज करना है इसको मदेट करके number change कर देंगे उसके पाद यहाँ passport एक स्पारी डेट है इसको भी हम चैन्ज कर देंगे देखिए असानिस हम चैन्ज कर सकते हैं उसका नीची में टिक का निशान है इसको हम सेलेक्ट करके सब्मिट पर किलिक कर देंगे तो यह असानी से हो जाएगा कुछ मुश्किल नहीं है कोई इसमें कुछ फिस्पे पे नहीं करना पड़ेगा तो दोस्तो इस तरह हम कर सकते हैं दोस्तो इससे पहले मैं एक वीडियो अपलोड कर चुगा हूँ कि हम कतर में फैमल